Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video I made for Leo. Singh rashi के जातकों के लिए, आप लोगों के लिए November मंथ में ये मैसेज है कि इस वक्त नई साइकिल आपके लाइफ में शुरू होगी, नए तरीके से ज़िंदगी आप शुरू करेंगे। जिस चीज़ों की आपको ज़रूरत है वो लाइफ में आपके आएगी। इस वक्त बहुत दिनों से किसी चीज़ की चाह रख रहे थे आप, मेहनत कर रहे थे, हो सकता है वो धीमे धीमे आपको मिलना शुरू हो जाए, उसकी एक राह बने। पुरानी चीज़ें आपके लाइफ से इस वक्त हटेंगी। यूनिवर्स इस वक्त कह रही है कि थोड़ा सा आगे बढ़ें, थोड़ा सा हल्का सा स्ट्रगल कर लें, तो हो सकता है कि नई चीज़ें, न्यू ग्रोथ दिख रही है आपके लाइफ में इस वक्त। खुशियाँ हैं, हैप्पी मोमेंट्स हैं। आपको इस वक्त ये भी मैसेज है कि मान लीजिए अगर कुछ प्रॉब्लम या इशू आती है तो यहाँ पे एक बहुत समझदारी वाला काम आप ये करेंगे कि अपने आप को किसी प्रॉब्लम में, किसी मुसीबत में पड़ने से पहले आप सोचेंगे कि मुझे वहाँ ज़रूरत है अपनी एनर्जी खर्च करने की कि नहीं। नहीं ज़रूरत है तो वहाँ ऐसे लोगों के बीच में ना जाएं। आपको यहाँ पे ये भी मैसेज है, बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी रहेगी आपकी। November मंथ में आप बहुत स्ट्रॉन्ग दिखेंगे, चाहे जितनी बाधाएं, ऑब्स्टिकल्स आ जाएं। जैसे होता है ना कि तूफान में चलता हुआ एक आदमी, अब चाहे जितना भी हो लेकिन वो अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचेगा ज़रूर, इतनी तेज़ हवा में। इस तरह की आपका यहाँ पर्सनैलिटी दिख रही है that you are a very strong person. आपको इस वक्त कोई बीट भी नहीं कर पाएगा। अगर आपने एक बार ठान लिया तो कोई आपको जल्दी हरा नहीं पाएगा। आपकी ये चीज़ आपने एक देखा होगा ना कई लोगों में कि आप भले ही एक हाउसवाइफ हैं या आप एक स्टूडेंट हैं या एक आप एक स्पोर्ट पर्सन हैं, एम्प्लॉई हैं, अपने काम के प्रति या किसी चीज़ को, रिलेशनशिप को भी अगर, अगर अच्छा करना है, बहुत चाह है आपके अंदर, तो आप देखिएगा आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। और यहीं से आपके लाइफ में चेंज दिखा रहा है, जो कि न्यू बिगनिंग का कार्ड यहाँ पे आया हुआ था। रात में सोते वक्त हो सकता है थोड़ा सा आपको इमोशनल फील करें, बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग में घूमेंगी, सोचेंगे बहुत ज़्यादा कि ये हुआ वो हुआ, लेकिन यहाँ पे ये भी मैसेज आ रहा है कि उसके पीछे आप बहुत ज़्यादा परेशान मत होइएगा। यहाँ पे हो सकता है कि आ, आप कोशिश करिएगा कि जितनी भी नेगेटिव चीज़ आपके दिलो दिमाग में चल रही हैं उसको सोचना बंद कर दीजिए, उसको निकाल के बाहर फेंक दीजिए। फील करिए कि वो एनर्जी आप, आप छोड़ रहे हैं, सोच रहे हैं ठीक है, लेकिन छोड़ भी रहे हैं नेगेटिव एनर्जी, और उसको सोचना बंद कर दीजिए। Release all your negative things from your heart and mind. ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तब तो बहुत अच्छा है। अगर आप बराबर उसी के बारे में सोचते रहेंगे, उसी व्यक्ति के बारे में या उस सिचुएशन के बारे में, या किसी की निंदा आपने करी या आप सोचते रहेंगे अरे उसके साथ ये हो जाए वो हो जाए, प्लीज़ आप अपना डैमेज कर रहे हैं, उसके साथ तो जो होगा वो होगा। लेकिन यहाँ ये मैसेज है कि आपको इन सब चीज़ों के बारे में नहीं सोचना है।
आपको अपनी ज़िंदगी में November मंथ में बैलेंस बना के चलिए। थोड़ा सा फीलिंग्स को ना बहुत ज़्यादा खुश मत हो जाइए, बहुत ज़्यादा दुखी मत हो जाइए। क्या होता है कभी कभी हम अपने सीक्रेट्स एक्सप्लोर कर देते हैं। अपने जो रहस्य होते हैं, अपने सीक्रेट्स डिसीजंस होते हैं जो हमें और से डिस्कस नहीं करना चाहिए, वो तक हम कह देते हैं। वो थोड़ा सा नहीं करेगा, हो सकता है कोई जना फ़ायदा उठा ले। तो इसीलिए बैलेंस बना के चलिए। पैसों को लेकर के भी यहाँ मैसेज आ रहा है, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कम करिए, थोड़ा सा जहाँ ज़रूरत हो वहाँ लगाइए, बैलेंस बना के चलिए अपने मनी, अपने पैसे को लेकर के भी। स्ट्रेंथ का कार्ड दोबारा से यहाँ पे आया था आप लोगों के लिए। स्ट्रेंथ बहुत रहेगी आपके अंदर, ताकत क्षमता बहुत रहेगी, इसी की वजह से लोग आपके पास अट्रैक्ट होंगे, आकर्षण रहेगा आपके बॉडी में। लोग आपके पर्सनैलिटी की स्ट्रेंथ और आपकी गंभीरता को देखते हुए, दो तीन लोग यहाँ दिखता है कि लोग आपकी तरफ जो है वो अट्रैक्ट हो सकते हैं, भले वो कहें ना, लेकिन मन ही मन वो अट्रैक्ट होंगे। और इस वक्त यहाँ एंजल्स ये भी मैसेज कर रहे हैं, आपको अपनी ताकत को पहचानना चाहिए। आपके अंदर की ताकत क्या है, क्या टैलेंट है, क्या खूबी है आपके अंदर, वही तो ताकत है ना आपकी। तो जो भी ताकत है, जो भी आपका अंदर टैलेंट है, और वो ही आपका एक्चुअली में पर्सनैलिटी बना रही है। तो इस वक्त आपके अंदर स्ट्रेंथ है, जो भी लाइफ में इस वक्त हो रहा है, घटित हो रहा है, उसको वैसे ही घटित होने दीजिए। एक्सेप्ट करिए चीज़ों को जो भी हो रहा है। इस वक्त कुछ ज़्यादा चेंज करने की, किसी से फाइट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम में ना फंस जाए, ये भी एक है, जैसे कि उसे मैसेज आ रहा था। एक्सेप्ट करिए सब सब चीज़ों को, ज़िंदगी को आराम से चलिए। स्ट्रेंथ है वो अच्छी चीज़ है, लेकिन एक्सेप्ट भी करना सीखिए। मदर गॉडेस का यहाँ पे कार्ड आया हुआ है, वो यहाँ ये कहना चाह रहे हैं कि इस वक्त आपको नेचर से जुड़ा होना बहुत ज़रूरी है। थोड़ी सी हरियाली में जाइए। क्या होता है, जब हम ग्रीनरी को देखते हैं तो हमारा जो, आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा हमें पॉजिटिविटी मिलती है पेड़ पौधों और फूल को देख करके। तो ये हमारी नेगेटिविटी को खींच लेते हैं, ये खूबी होती है पेड़ों में। पेड़ बोलते नहीं हैं लेकिन समझते सब हैं। तो इसीलिए उनके पास बैठिए, गार्डन में जाइए, किसी पार्क में चले जाइए, अपने लवमेट के साथ जाना है जाइए, नहीं है कोई जना तो अपने पेट के साथ जा सकते हैं, या आप अकेले चले जाइए, वहाँ बैठिए कुछ देर। ऐसा करने से आपको देखिएगा रिलीफ मिलेगा। ये एक रेमेडी भी है। नंगे पैर अगर घास पे चल, चलते हैं आप तो आप देखिएगा आपके बॉडी के चक्रास भी बहुत अच्छे होते हैं। अगर ऐसा करेंगे तो अच्छा रहेगा। इस वक्त यहाँ पे बुद्धा मैसेज कर रहे हैं, आप एक बहुत ही खूबसूरत पर्सन हैं अंदर से, पहचानिए अपने आप को और अपने सोलमेट को भी पहचानने दीजिए कि आप कितने खूबसूरत हैं। एक्चुअली में क्या है कि भीड़ भाड़ में और लोगों की इतनी ज़्यादा क्राउडी टॉक्स में, बातों में आप अपने आप को भूल गए हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो मेडिटेशन करिए और अपने आप की क्वालिटीज़ को पहचानना शुरू करिए that that who are you actually, आप कौन हैं, क्यों हैं इस दुनिया में।
कौन सी ब्यूटी छुपाए बैठे हैं आप अपने अंदर? आपके अंदर कोई ब्यूटी है, कोई खूबसूरती है, जो कि मैं बाहरी खूबसूरती की बात नहीं कर रही हूँ, कुछ भी आप पहन लीजिए, लेकिन अंदरूनी जो खूबसूरती है आपके अंदर की, वो अगर उभर के नहीं आई तो बेकार है। तो इसीलिए जीवन को सफल बनाने के लिए यहाँ ये मैसेज कर रहे हैं इस November मंथ में अपनी ब्यूटी को उभर के आने दीजिए, जो भी टैलेंट है आपके अंदर। रिलेशनशिप में भी यहाँ मैसेज आ रहा है कि जब आपकी असलियत आएगी, खूबसूरती आएगी आपके अपने सोलमेट या लवमेट के, आपके पार्टनर के सामने, तो रिलेशनशिप आपके अच्छे होंगे, क्योंकि वो आपकी खूबसूरती को देखेगा या देखेगी। और अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को ज़रूर सुनिए, ज़रूर से उसकी आवाज़ को ज़रूर सुनिए। अपनी देखिए एंजल्स कहाँ से मैसेज करते हैं, एक कोई माध्यम होता है, या तो आप नंबर्स के बारे में जानकारी रखते हो या सिंबल्स के बारे में जानते हो, वहाँ से आपको जानकारी नहीं हो पा रही है तो आपकी जो अंतरात्मा की आवाज़ है वहाँ से वो मैसेज करते हैं। और ये तब होता है जब आप शांति से बैठे हो, शांत में बैठे हो या मेडिटेशन कर रहे हो, तब आपको इंट्यूशन जो हो, जिसको हम कहते हैं, वही होती है आवाज़, अंतरात्मा की आवाज़, उसको ज़रूर सुनिएगा, उससे आपके कई सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। इस वक्त आपको यहाँ भी मैसेज आ रहा है, अपनी हीलिंग करिए या करवा लीजिए किसी से। हीलिंग करना बहुत ज़रूरी है। मेडिटेशन करिए, चैंटिंग करिए, ओम मंत्रा की चैंटिंग करिए, मंदिर में जा कर के कहीं कुछ दान कराइए किसी रिलीजियस प्लेस पे, अपनी डिटीज़ जो आपके गॉड हैं, जो विग्रह हैं, वहाँ पे अपनी डिटीज़ के सामने बैठ के मेडिटेशन करते हैं तो best है। किसी भी गॉड या गॉडेस को आप जो मानते हैं उनके सामने मेडिटेशन करना इज़ द best, ताकि उनकी पॉजिटिव वाइब्स आपको लगे। हीलिंग करना, वो भी सेक्रेट हीलिंग यहाँ कही जा रही है। हीलिंग को ये नहीं कि आ, आप आ, कहीं भी सेवन चक्रास की हीलिंग या इन कोई ऐसा उपाय कर लिया या सिंबल का यूज़ कर लिया। सेक्रेट हीलिंग का मतलब ये होता है कि आपको अपने गॉड या गॉडेस के अंडर में जाकर के आपको हीलिंग करनी चाहिए। सामने बैठ जाइए अपने गॉड के, नहीं है आपके पास डिटीज, नहीं है विग्रह आपके पास, इमेजिन करिए कि कौन से गॉड को आप मानते हैं या गॉडेस को मानते हैं, उसके सोच विचार अपने दिमाग में लाइए और मेडिटेशन करना शुरू करिए, इससे हीलिंग होगी आपकी। यहाँ यही मैसेज कर रहे हैं एंजल्स। तो I think message is very clear to all my Leo lovely peoples, Singh rashi के लिए। तो thank you so much, thank you so much.